ओम हनुमंते नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे Bhakti Bhavna यूट्यूब चैनल। आप सभी जानते हैं कि कलयुग में बालाजी महाराज का विशेष महत्व है। उनकी पूजा का चमत्कार है। जो व्यक्ति सच्चे मन से hanuman ji ki puja करते हैं, उनके सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई परेशानी है या आपके कार्य सिद्ध नहीं हो पा रहे हैं, किसी प्रकार का घोर संकट है, तो आपको यह उपाय जरूर करना चाहिए। यह उपाय आप प्रत्येक मंगलवार भी कर सकते हैं। इस उपाय के करने से हर प्रकार के मनोरथ पूरे हो जाते हैं। जो भी हनुमान जी की शरण में जाते हैं, उनके ऊपर ग्रहण का अशुभ प्रभाव दूर हो जाता है। पंचमुखी hanuman ji ki puja करने से हमारे सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। यह हनुमान जी का रौद्र रूप है। इससे बड़े बड़े कष्ट दूर हो जाते हैं और पल भर में हनुमान जी सारी स्थिति बदल देते हैं। यह उपाय आपको मंगलवार को करना है। थोड़ा सा गाय का घी और थोड़ा सा सिंदूर आपको लेना है। साथ ही बाजार से मोदक या लड्डू भी लेकर के आने हैं और एक देसी घी का, गाय के घी का दीपक भी तैयार करना है। एक मीठा पान लेना है, उसमें दो लौंग लगा लेनी है। यह सारा सामान लेकर के आपको हनुमान जी के सामने जाना है। सबसे पहले आपको हाथ जोड़ करके ओम हनुमंते नमः, श्री रामदूताय नमः, इस मंत्र का जाप करना है हाथ जोड़ करके। और एक कटोरी में आपको गाय का घी ले लेना है और उसी में आपको सिंदूर डाल लेना है और ये मिक्स कर लेने। थोड़ा सा गाय का घी आपको अलग रख लेना है। जो मोदक आप चढ़ाएँगे उन पर थोड़ा थोड़ा गाय का घी डाल करके और हनुमान जी को भोग लगाना है। सबसे पहले आपको गाय का घी और सिंदूर मिक्स कर लेना है। फिर आपको अपने हाथ से हनुमान जी को चोला चढ़ाना है। साथ ही एक कपड़े का चोला अगर आप बाजार से ले आए हनुमान जी के नाप का, जिस मूर्ति पर आप चोला चढ़ाना चाह रहे हैं उस मूर्ति के नाप का चोला ले आए, तो सबसे पहले आपको सिंदूर का चोला चढ़ाना है और सिंदूर का चोला चढ़ाने के बाद में फिर आपको कपड़े का चोला चढ़ाना है। जिस प्रकार से आप स्क्रीन पर देख रहे हैं इस प्रकार से हनुमान जी को कपड़े का चोला चढ़ाना है। फिर आपको हनुमान जी को माला पहना देनी है। जब आप सिंदूर चढ़ा रहे हो उस समय आपको हनुमान जी के मंत्र का जाप करना है। ओम हनुमंते नमः, श्री रामदूताय नमः, ओम हनुमंते नमः, श्री रामदूताय नमः। इस प्रकार से आपको हनुमान जी पर चोला चढ़ाते समय मंत्र बोलना है। फिर आपको वहां पर भोग लगा देना है। हनुमान जी के सामने भोग रखते हुए आप हनुमान चालीसा बजरंग बाण का वहां पर पाठ करेंगे और जो भी आपके मन में कामना है तो आपको संकल्प भी कर लेना है। फिर देखना कितनी जल्दी आपकी मनोकामना पूरी होती है। बालाजी महाराज की कृपा से आपके बड़े बड़े कष्ट दूर हो जाएँगे। तो मंगलवार को आप यह उपाय जरूर करें। फिर देखना आपके कार्य कितनी जल्दी सिद्ध होंगे। वीडियो शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।